नमस्कार साथियों आप सभी का एक बार फिर से स्वागत अपने यूटूब चैनल पर आज के इस वीडियो में अपन बात करने वाले हैं इंजेक्शन एविल की एविलिन वेट के नाम से उपलब्द होने वाला इंजेक्शन पसुच कित्षा के बहुत ज्यादा केसेज में बहुत ज्यादा बीमारियों में इसका उपयोग अपन करते हैं तो क्या होता है ये एविल इंजेक्शन कौन सा इसमें साल्ट होता है कितनी मात्रा में उपलब्द होता है और किन-किन बिमारियों में इसका उपयोग कर सकते हैं कितनी डोज में इसका उपयोग करना होता है यह सारी जानकारी आज के इस वीडियो में अपन प्राप्त करने का प्रियास करेंगे तो अगर आपको जानकारी अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक कर दीजिए च इंजेक्शन एविलिन वेट जो होता है इसमें फैनरा माइन मेलेट नाम का साल्ट होता है फैनरा माइन मेलेट जो ड्रग होती है वो हिपनोटिक या सिडेटिव भी होती है और इसकी मात्रा इस इंजेक्शन में 22.75 mg पर ml होती है ओवर्डोज करने पर ये सिडेटिव का काम क करता है तो अपने को इसकी ओवर्डोज कभी भी नहीं करनी होती है तो अब बात करते हैं इसका उपयोग अपन कहां कहां कर सकते हैं तो देखिए किसी भी प्रकार की allergic reaction हो, किसी भी प्रकार की iver allergy हो, जानवर को, वहां पर अपने को Avil injection का उपयोग करना होता है कई प्रकार की allergic reaction हो सकती है जिसमें eaching होती है, exemma हो सकता है, dermatitis हो सकता है या photodermatitis हो सकता है या a cerve所 हो सकता है यह विभिन प्रकार की यह जो चमडी होती है इसकी नोती है जानवर की उसकी allergic reaction होती है जिसमें किसी में छोटे-छोटे दाने बन जाते हैं चमडी के उपर या गोल-गोल सर के लिया इसपोर्ट बन जाते हैं चमडी के उपर तो विभिन प्रकार की जो भी allergic reaction होती है चमडी से related उन सभी बिमारियों में अपने को evil injection का उप जाँचितरूप से काम में लेना चाहिए उसके अलावा किसी भी प्रकार की दवा, जो एंटिबायोटिक दवाइएं आती हैं, उनको लगाने से जान्वर में कई बार रियक्शन हो जाती है, जैसे पैनिशलिन गूरुप की जो एंटिबायोटिक होती है, उनको लगाने पर ज लेना है उसके अलावा ब्लोट हो जाए कई बार रूमिनल अटोनी यानि रूमन की मुमेंट कम हो जाने के वज़े जानुट आफरा जाता है वहां भी अपने विल इंजेक्शन का उप्योग ले सकते हैं अब बात करते हैं इसकी डोज की तो देखे इसकी डोज जैसा कि मैंने सुरू में ही बताया कि ओवर्डोज करने पर ये इपनोसिस प्रोड्यूस करता है ओवर्डोज होने पर ये सिडेटिव की तरह कारिये करता है इसलिए अपने को कभी भी ओवर्डोज नहीं करनी है इस स्मॉल एनिमल में 0.5 से लेके 2 ml तक ये अपन इंजेक्शन लगा सकते हैं तो ये सामानने से जानकारी थी आज की एविलिन वेट इंजेक्शन से रिलेटिए